सो हाय गाइस, कैसे हो आप लोग? गाइस आज की इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूँ कि आप लोग अपने यूट्यूब वीडियो के Thumbnail पे आउटरो कैसे लगाओगे। अगर आप लोग अपने यूट्यूब वीडियो के Thumbnail पे आउटरो लगाते हो तो इससे आपका Thumbnail काफ़ी अट्रैक्टिव लगता है और आपके यूट्यूब वीडियो के Thumbnail पे काफ़ी लोग क्लिक करते हैं। तो कैसे आप लोग अपने यूट्यूब वीडियो के Thumbnail पे आउटरो लगाओगे, मैं इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूँ। तो वीडियो को पूरा देखिएगा और चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि ऐसे ही मैं वीडियो में आप लोगों के लिए लेकर आता रहता हूँ। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आप पिक्सल ऐप को ओपन कर लीजिएगा। पिक्सल ऐप को ओपन करने के बाद आपको कुछ ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा। अगर आपके मोबाइल फ़ोन में पिक्सल ऐप नहीं होगा तो आप लोग प्ले स्टोर पे जाना और वहाँ पे आप लोग पिक्सल ऐप सर्च करना और वहाँ से आप लोग इंस्टॉल कर सकते हो। उसके बाद आपको यहाँ थ्री डॉट का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आप लोग क्लिक कर देना होगा। क्लिक करने के बाद आपको कुछ ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा। उसके बाद आपको यहाँ image साइज़ का ऑप्शन मिल जाता है, इस पर आप लोगों को क्लिक कर देना होगा। क्लिक करने के बाद आपको कुछ ऐसा ही इंटरफेस दिखाई देगा। उसके बाद आपको यहाँ ऑप्शन मिल जाता है, इस पर आप लोग क्लिक कर देना होगा कस्टम वाले ऑप्शन पे। उसके बाद यहाँ पे आप लोग बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं कि आप लोग जो भी Thumbnail बनाना चाहते हो उस किसके लिए बनाना चाहते हो। अगर आप लोग यूट्यूब के लिए बनाना चाहते हो तो यहाँ पे आप लोग यूट्यूब Thumbnail वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा। उसके बाद आपको ओके कर देना होगा। ओके करने के बाद आपको कुछ ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा। उसके बाद आपको यहाँ डिलीट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा, उसके डिलीट कर देना होगा। उसके बाद मैं आप लोग बता रहा हूँ कैसे आप लोग अपने photo pe outline निकालोगे। तो इसके लिए आप लोग को यहाँ प्लस का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आप लोग को क्लिक कर देना होगा। क्लिक करने के बाद आपको कुछ ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ से आप लोगों को फ्रॉम गैलरी का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आप लोगों को क्लिक कर देना होगा। क्लिक करने के बाद आपको कुछ ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ से आपका गैलरी ओपन हो जाएगा। यहाँ से आप लोग जो भी फोटो लेना चाहते हो, जिस भी photo pe outline निकालना चाहते हो, उस फोटो को आप लोगों को सेलेक्ट कर लेना होगा। सेलेक्ट करने करने के बाद आपको कुछ ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ से आप लोग अपने फोटो को क्रॉप कर सकते हो। उसके बाद आप लोगों को यहाँ सही वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा। क्लिक करने के बाद आपको कुछ ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि मेरा फोटो आ चुका है। तो ऐसे ही आप लोग का भी फोटो आ जाएगा, लेकिन आप लोगों का फोटो ऐसे नहीं आता होगा। मैं आप लोगों को बता रहा हूँ यहाँ पे आप लोगों को क्या प्रॉब्लम आती होगी। जैसे कि यहाँ पे आप लोग प्लस पे गए, यहाँ से आप लोग गैलरी में गए और यहाँ से आप लोगों को फोटो लेना है। फोटो लोगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा कि ऐसा कुछ आप लोगों को इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ से फोटो जब क्लिक करोगे तो यहाँ से क्या होगा कि पीछे वाला बैकग्राउंड ही नहीं चेंज होगा। तो कैसे आप लोग पीछे वाले बैकग्राउंड को हटाओगे, इसका वीडियो आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप लोग जाकर देख सकते हो। इसे पीएनजी बोला जाता है। ये जो मैंने फोटो बनाए हैं इसको पीएनजी में कन्वर्ट किया है। तो कैसे पीएनजी में किया जाता है इसका वीडियो आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप लोग जाकर देख सकते हो। नहीं तो क्या होगा कि यहाँ पे आप लोगों का फोटो का पीछे का बैकग्राउंड आ जाएगा तो Outline अच्छा से नहीं निकल पाएगा। तो यहाँ से मैं फोटो डिलीट कर देता हूँ। अब मैं आप लोगों को बता रहा हूँ कैसे इस फोटो पे आप लोग Outline निकालोगे। तो ऑप्शन मिल जाता है, एक के बगल में आप लोगों का एक ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आप लोगों को क्लिक कर देना होगा। क्लिक करने के बाद आपको कुछ ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा। उसके बाद आपको स्क्रॉल करके आगे आ जाना है। आगे आने के बाद यहाँ पे आप लोगों को एक स्ट्रोक का ऑप्शन आ जाएगा, इस पर आप लोगों को क्लिक कर देना होगा। क्लिक करने के बाद आपको कुछ ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा। उसके बाद आपको यहाँ इसे इनेबल कर देना होगा।
इनेबल करने के बाद आपको कुछ ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा। अभी ये इनेबल हो रहा है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि ये फोटो पे Outline निकल चुका है। तो यहाँ से आप लोग कलर सेलेक्ट कर सकते हो, जो भी कलर आपको लगाना होगा Outline में वो कलर यहाँ से आप लगा लगा सकते हो। यहाँ पे आप लोग को काफ़ी सारे कलर मिल जाएंगे। तो यहाँ से मैं अभी वाइट रखता हूँ। यहाँ से आप लोग जो भी कलर लगाना चाहते हो लगा सकते हो। उसके बाद इस जो आप लोग Outline निकाले हो उसे कितना आप लोग निकालना चाहते हो यहाँ पे आप लोगों को प्लस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके बड़ा छोटा कर सकते हो। जैसे कि मैं अभी Outline ज़्यादा करना चाहता हूँ तो यहाँ पे मैं प्लस वाले ऑप्शन पे क्लिक करूँगा। तो यहाँ पे आप लोग क्लिक करोगे तो क्या होगा, और भी ज़्यादा यहाँ पे निकलने लगेगा। तो आप लोग अपने फ़ोटो में ज़्यादा Outline नहीं निकालिएगा, अगर ज़्यादा निकालोगे तो वो अच्छा नहीं लगेगा। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि इतना Outline आप लोगों को हो जाएगा, इससे ज़्यादा आप लोग नहीं निकालिएगा। यहाँ पे मिनिमम आप लोग दो तीन रखिएगा और मैक्सिमम आप लोग पाँच छः रखिएगा, क्योंकि ज़्यादा रखोगे तो क्या होगा कि वो अच्छा नहीं लगेगा आपका फ़ोटो। तो यहाँ से मैं अभी कम कर देता हूँ। अभी मेरा जो मोबाइल है वो काफ़ी स्लो चल रहा है, जिसकी वजह से आप लोगों को यहाँ पे देख सकते हो कि काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही होगी। उसके बाद यहाँ से आप लोग जितना Outline निकालना चाहते हो यहाँ से निकाल सकते हो। यहाँ पे आप लोगों को प्लस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके उसके बाद आपको यहाँ सही वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा। सही वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दोगे तो आपका Outline निकल जाएगा। उसके बाद अगर आप लोग चाहते हो कि पीछे का बैकग्राउंड चेंज करना जो ये Thumbnail का, तो यहाँ पे आप लोग क्लिक कर देना और यहाँ पे आप लोगों को image का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आप लोगों को क्लिक कर देना होगा। क्लिक करने के बाद यहाँ से आप लोग पीछे का बैकग्राउंड चेंज कर सकते हो। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो काफ़ी अच्छा आप लोगों का बैकग्राउंड मिल जाता है। तो ऐसे ही आप लोग Thumbnail भी बना सकते हो। अगर आप लोगों को Thumbnail बनाना नहीं आता होगा पिक्सल लैब से तो आप लोग नीचे comment कर देना, मैं आप लोगों को सारी चीज़ें बता दूंगा कैसे आप लोग अपने Thumbnail बनाओगे अपने यूट्यूब वीडियो के लिए। सो गाइज, अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा और comment करके जरूर बताइएगा कि आप लोगों को वीडियो कैसा लगा। उसके बाद आप लोग इस Thumbnail को सेव करना चाहते हो तो यहाँ पे आप लोगों को थ्री डॉट का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आप लोग क्लिक करके यहाँ पे आप लोगों को एक्सपोर्ट image का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आप लोगों को क्लिक कर देना होगा। क्लिक करने के बाद यहाँ से अगर आप लोग साइज घटाना बढ़ाना चाहते हो तो यहाँ से आप लोग घटा बढ़ा सकते हो, नहीं तो आप लोगों को यहाँ शेयर वाले ऑप्शन पर क्लिक करके इस image को आप लोग अपने गैलरी में सेव कर सकते हो। उसके बाद आप लोग अपने यूट्यूब Thumbnail पर लगा सकते हो। उस पर आप लोगों को लिखना भी पड़ेगा, अपने Thumbnail पर आप लोगों को लिखना भी पड़ेगा। तो कैसे लिखोगे अगर आप लोगों को पता नहीं होगा तो नीचे comment कर दीजिएगा, मैं आप लोगों को उस पर वीडियो बना दूंगा कैसे आप लोग अपने यूट्यूब वीडियो के लिए Thumbnail बनाओगे। तो इस वीडियो में केवल मैं आप लोगों को इतना ही बताया कि आप लोग अपने फोटो पे outline kaise निकालोगे। सो गाइज, अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना और comment करके जरूर बताना कि आप लोगों को वीडियो कैसा लगा।